नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए भारतीय इतिहास से टॉप 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे। आप सभी लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से और लास्ट तक देखिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। इस क्लास में दोस्तों जितने भी प्रश्न लिए गए हैं ये सभी प्रश्न काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। यहाँ से आपके एग्जाम में निश्चित रूप से प्रश्न पूछा जाएगा, इसलिए आप लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से और लास्ट तक देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, किस पुरातात्विक स्थल पर गर्त आवासों के प्रमाण मिले हैं? ऑप्शन आप सभी के सामने है। याद रखिएगा दोस्तों, गर्त आवासों के प्रमाण बुर्ज होम पुरातात्विक स्थल से प्राप्त हुए हैं। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। बुर्ज होम जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित प्रमुख ऐतिहासिक हड़प्पाकालीन स्थल है। यहाँ पर कई प्राचीन भूमिगत गर्त आवास पाए गए हैं। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में कितनी महान शक्तियां अस्तित्व में थी? कितने महाजनपद अस्तित्व में थे? तो याद रखिएगा, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में 16 महान शक्तियां अस्तित्व में थी। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। 16 महाजनपद थे दोस्तों। इनके नाम हैं वत्स, काशी, अंग, मगध, वज्जी, कोसल, अवंती, मल्ल, पांचाल, चेदी, कुरु, मत्स्य, गांधार, अस्मक, सूरसेन, कंबोज। ये दोस्तों 16 महाजनपद हैं। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट है। मलिक इख्तियार उद्दीन अल्तुनिया ने रजिया सुल्तान को किस किले में कैद किया था? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, किला मुबारक में। याद रखिएगा, मलिक इख्तियार उद्दीन अल्तुनिया ने रजिया सुल्तान को बठिंडा के किला मुबारक में कैद किया था। कहाँ पर? बठिंडा के किला मुबारक में कैद किया था। अगला प्रश्न है, दीवान ए कोही के रूप में विख्यात कृषि विभाग किसके द्वारा बनाया गया था? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, तो याद रखिएगा मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा बनाया गया था। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि की उन्नति के लिए एक नए विभाग दीवान ए अमीर कोही की स्थापना की थी। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। जोरवे कल्चर एक चालकोलिथिक पुरातात्विक स्थल था जो वर्तमान समय में किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो देखिए दोस्तों, वर्तमान में यह महाराष्ट्र में स्थित है। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। जोरवे महाराष्ट्र राज्य के अहमदनगर जिले में गोदावरी नदी की सहायक नदी प्रवरा के तट पर स्थित एक गांव एवं पुरातात्विक स्थल है, जहां पर जोरवे संस्कृति के अवशेष प्राप्त हुए हैं। यहाँ पर ए ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, प्राचीन मगध साम्राज्य की राजधानी राजगृह गिरिव्रज कहाँ पर स्थित थी? तो याद रखिएगा ये दोस्तों बिहार में स्थित थी। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। मगध साम्राज्य के अंतर्गत दोस्तों आधुनिक बिहार के पटना, गया एवं शाहाबाद जिले के क्षेत्र सम्मिलित थे। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। रजिया पहली महिला मुस्लिम शासिका थी जो भारत के किस तुर्की शासक की बेटी थी? देखिए दोस्तों रजिया इल्तुतमिश की बेटी थी। याद रखिएगा रजिया इल्तुतमिश की बेटी थी। रजिया सुल्तान 1236 से लेकर के 1240 तक गुलाम वंश की शासिका थी। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, तुगलक राजवंश के किस सुल्तान ने चांदी के सिक्के के स्थान पर तांबे के सिक्के चलाए थे? देखिए दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक ने चांदी के सिक्के के स्थान पर तांबे के सिक्के चलाए थे। क्यों? क्योंकि मोहम्मद बिन तुगलक सोने और चांदी जैसी कीमती धातुओं को नष्ट होने से बचाना चाहता था, परंतु बाजार में तांबे के नकली सिक्के आ जाने से इसकी योजना दोस्तों सफल नहीं हो सकी। तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका राइट है, मोहम्मद बिन तुगलक। हर्यक वंश का शासक अजात शत्रु किसका पुत्र था? याद रखिएगा अजात शत्रु बिंबिसार का पुत्र था। देखिए दोस्तों अजात शत्रु चार सौ बानवे ईसा पूर्व में अपने पिता बिंबिसार की हत्या करके गद्दी पर बैठा था। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अजात शत्रु का उपनाम कुणिक था। अजात शत्रु का उपनाम क्या था? कुणिक था। अगला प्रश्न है, चंगेज खान के अधीन मंगोलों ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? देखिए दोस्तों चंगेज खान के अधीन मंगोलों ने इल्तुतमिश के शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था। याद रखिएगा खिलजी वंश के शासक अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में सर्वाधिक मंगोल आक्रमण हुए थे। यहाँ से दोस्तों प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है, सर्वाधिक मंगोल आक्रमण किसके शासनकाल में हुए थे? तो याद रखिएगा अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में सर्वाधिक मंगोल आक्रमण हुए थे। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है, इल्तुतमिश। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत में राज्य और प्रशासन के संदर्भ में मुक्ति शब्द का क्या अर्थ है? देखिए दोस्तों मुक्ति शब्द का अर्थ है भूमि अभिहस्तांकन, जिसे इक्ता कहा जाता है, का धारक। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने 1990 में धौलावीरा में खुदाई शुरू की थी? देखिए दोस्तों आर एस बिष्ट ने 1990 में धौलावीरा में खुदाई शुरू की थी। याद रखिएगा धौलावीरा गुजरात राज्य के कच्छ के रण में स्थित एक पुरातात्विक स्थल है। इसकी खोज दोस्तों सबसे पहले उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में जगपति जोशी ने की थी। उन्नीस सौ सड़सठ में सबसे पहले जगपति जोशी ने इसकी खोज की थी और बाद में दोस्तों 1990 में आर एस बिष्ट के द्वारा इसका उत्खनन कराया गया था। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। भगवान महावीर को मोक्ष निम्न में से किस स्थान पर प्राप्त हुआ था? तो याद रखिएगा, भगवान महावीर को मोक्ष पावापुरी में प्राप्त हुआ था। बी ऑप्शन राइट है। महावीर स्वामी दोस्तों जैन धर्म के चौबीसवें तथा अंतिम तीर्थंकर थे, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। पोलो या चौगान खेलते समय किस सुल्तान की मृत्यु हुई थी? याद रखिएगा, पोलो या चौगान खेलते समय कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हुई थी। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु 1210 में हुई थी। याद रखिएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु 1210 में पोलो खेलते समय घोड़े से गिरकर हुई थी। कुतुबुद्दीन ऐबक दोस्तों दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान एवं गुलाम वंश का संस्थापक था। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। भारत का तोता के नाम से किसे जाना जाता है? याद रखिएगा, अमीर खुसरो को भारत का तोता के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। अमीर खुसरो का प्रारंभिक नाम दोस्तों अबुल हसन था। इन्हें तूती ए हिंद की उपाधि दी गई थी। इन्हें तूती ए हिंद की उपाधि दी गई थी। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस नदी का उल्लेख वैदिक साहित्य में वितस्ता के रूप में किया गया है? याद रखिएगा, झेलम नदी का उल्लेख वैदिक साहित्य में वितस्ता के रूप में किया गया है। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, भगवान महावीर का जन्म वर्तमान समय के किस राज्य में हुआ था? याद रखिएगा, भगवान महावीर का जन्म वर्तमान समय के बिहार राज्य में हुआ था। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। जैन धर्म के दोस्तों चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी का जन्म वैशाली के निकट कुंडग्राम बिहार में हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं। मध्यकालीन भारतीय शासकों में से कौन अपनी बाजार नियंत्रण नीतियों के लिए जाना जाता है? याद रखिएगा, अलाउद्दीन खिलजी को बाजार नियंत्रण नीतियों के लिए जाना जाता है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सूफी संप्रदाय सर्वाधिक रूढ़िवादी था? याद रखिएगा दोस्तों, नक्शबंदी। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट है। नक्शबंदी सूफी संप्रदाय सर्वाधिक रूढ़िवादी था। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट है। नक्शबंदी सूफी संप्रदाय की स्थापना दोस्तों ख्वाजा बाकी बिल्लाह ने की थी। किसने की थी? ख्वाजा बाकी बिल्लाह ने की थी। सूफी संप्रदायों में दोस्तों यह सबसे कट्टरवादी या रूढ़िवादी था, इसे आप लोग याद रखिएगा। यह संप्रदाय अकबर की उदार नीतियों का विरोध किया था, इसे भी आप लोग याद रखिएगा, एग्जाम में पूछ लिया जाता है।
और बात करें दोस्तों चिश्ती संप्रदाय की, तो चिश्ती संप्रदाय भारत का सबसे प्राचीन सूफी संप्रदाय है। इसकी स्थापना ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती ने की थी। ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती ने की थी। और बात करें दोस्तों कादरी संप्रदाय की, तो कादरी संप्रदाय की स्थापना शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने की थी। और दोस्तों सुहरावर्दी संप्रदाय की बात करें तो सुहरावर्दी संप्रदाय की स्थापना शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी ने की थी। यहाँ पर दोस्तों डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, वेद ऋषि कपिल का संबंध भारतीय दर्शन के किस संप्रदाय से था? तो याद रखिएगा, वेद ऋषि कपिल का संबंध भारतीय दर्शन के सांख्य संप्रदाय से था। यहाँ पर दोस्तों सी ऑप्शन आपका राइट है। सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कपिल मुनि थे, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। प्रथम बौद्ध परिषद को किसके द्वारा संरक्षण प्रदान किया गया था? देखिए दोस्तों, प्रथम बौद्ध परिषद को अजात शत्रु के द्वारा संरक्षण प्रदान किया गया था। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। प्रथम बौद्ध संगीत चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अजात शत्रु के शासनकाल में राजगृह में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? राजगृह में प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन किया गया था। कब किया गया था? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। किसके शासनकाल में? अजात शत्रु के शासनकाल में। और बात करें दोस्तों अशोक की, तो अशोक के शासनकाल में दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में तृतीय बौद्ध संगीत का आयोजन किया गया था। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में निम्न में से कौन राज्यपाल था? देखिए दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में गयासुद्दीन तुगलक राज्यपाल था। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। गयासुद्दीन तुगलक दोस्तों अलाउद्दीन के शासनकाल में पंजाब प्रांत का राज्यपाल था। इसी ने खिलजी वंश के बाद 1320 में तुगलक वंश की स्थापना की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। कृष्णदेव राय, जिन्होंने 1509 से 1529 तक विजयनगर पर शासन किया, किस राजवंश से संबंधित थे? तो देखिए दोस्तों, कृष्णदेव राय ये तुलुव राजवंश से संबंधित थे। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। कृष्णदेव राय दोस्तों तुलुव राजवंश और विजयनगर साम्राज्य के महानतम शासक थे। बाबर ने दोस्तों अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी में कृष्णदेव राय को भारत का सबसे शक्तिशाली शासक बताया है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा वेद धार्मिक अनुष्ठानों से संबंध रखता है? देखिए दोस्तों, यजुर्वेद धार्मिक अनुष्ठानों से संबंध रखता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। बात करें ऋग्वेद की, तो ऋग्वेद में आर्यों के सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक एवं राजनीतिक जीवन का वर्णन मिलता है। और सामवेद को दोस्तों भारतीय संगीत का जनक माना जाता है।
अथर्ववेद की बात करें तो अथर्ववेद में तंत्र मंत्र, जादू टोना, वशीकरण एवं उपचार संबंधी औषधियों से संबंधित सूक्तों एवं मंत्रों का संकलन किया गया है। यहाँ पर दोस्तों बी ऑप्शन आपका राइट है। अपने महापरिनिर्वाण से पहले बुद्ध ने अंतिम उपदेश कहाँ दिया था? देखिए दोस्तों, अपने महापरिनिर्वाण से पहले बुद्ध ने अंतिम उपदेश वैशाली में दिया था। ए ऑप्शन राइट है। याद रखिएगा, बुद्ध का महापरिनिर्वाण जिसे मृत्यु भी कहा जाता है, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में 80 वर्ष की अवस्था में कुशीनगर में हुआ था। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। तो इस प्रकार से आज की यह क्लास यहीं पर समाप्त होती है। ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। उम्मीद है यह क्लास आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए और comment में लिखकर जरूर बताइए।